के दबंग खान सलमान खान की लाडली प्यारी बहन Arpita khan sharma अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर काफ़ी सुर्खियों में बनी रहती हैं। इस बात से सभी वाकिफ हैं कि पूरा खान परिवार ही अर्पिता से बेहद प्यार करता है। हर मुश्किल घड़ी में अर्पिता के साथ खड़ा रहता है पूरा खान परिवार। जानकारी के लिए आपको बता दें कि जहां एक ओर अर्पिता अपने पति और अपने बच्चों के साथ बेहद खुशहाल और आलीशान जिंदगी बिता रही हैं, तो वहीं हाल ही में अर्पिता के ससुराल से एक बेहद बड़ी खबर आई है। अर्पिता के पति हैं बॉलीवुड एक्टर aayush sharma. आयुष और बच्चों के साथ बेहद खुशहाल जिंदगी बिता रही हैं अर्पिता, लेकिन हाल ही में अर्पिता के ससुराल से एक बड़ी खबर आई है। दरअसल जानकारी के लिए आपको बता दें कि अर्पिता के ससुर बीजेपी विधायक अनिल शर्मा मुसीबतों का सामना कर रहे हैं। उन पर गंभीर आरोप लगाए गए हैं और ये आरोप किसी और ने नहीं बल्कि उनकी बहू ने लगाया है। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर बीजेपी सांसद गौतम गंभीर की चचेरी बहन राधिका गंभीर के बारे में। राधिका ने अपने ससुर यानी कि अनिल शर्मा पर दहेज प्रताड़ना का आरोप लगाया है। जी हां, डाउरी एलिगेशन में बुरी तरह से फंस चुका है अर्पिता का ससुराल। ऐसे में देखा जाए तो अर्पिता ने हाल ही में अपने ससुर को लेकर चुप्पी तोड़ दी है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि राधिका गंभीर अनिल शर्मा की बड़ी बहू है। सोशल मीडिया पर हाल ही में उन्होंने ससुर पर दहेज प्रताड़ना का आरोप लगाया है, लेकिन इसके कुछ देर बाद ही उनके पति आश्रय शर्मा ने डैमेज कंट्रोल करते हुए पत्नी राधिका का फेसबुक अकाउंट हैक होने की बात कही है। जी हां दोस्तों, अनिल शर्मा की छोटी बहू अर्पिता खान भी ससुर के बचाव में सामने आ चुकी हैं। अर्पिता के फेसबुक पोस्ट को शेयर कर पारिवारिक कलह का खुलासा किया है। अर्पिता अपने ससुर के सपोर्ट में उतर आई हैं। जानकारी के लिए आपको बता दें कि राधिका गंभीर ने गुरुवार शाम तकरीबन 7 बजे फेसबुक पर एक पोस्ट शेयर किया था, जिसमें उन्होंने लिखा था कि उनके ससुर अनिल शर्मा ने उन्हें होटल में सैलून चलाने के लिए नोटिस भेजा है। कहा है कि शादी के 6 साल बाद जब उनके परिवार ने दहेज में पैसा देने से मना कर दिया तो उनके ससुर ने उन्हें नोटिस भेज दिया। उन्होंने कहा है कि आज मेरे ससुराल वालों से सारे संबंध टूट गए हैं, उन्हें मंत्रालय से इस्तीफा देना पड़ा, इसलिए ये सब किया गया।
पैसे और सत्ता की भूख सभी जानते हैं। राधिका ने आगे लिखा है कि 9 महीने की प्रेग्नेंट होने के बाद भी ससुर ने उन्हें घर से निकाल दिया। जो इंसान 93 साल की उम्र में अपने पिता को घर से निकाल सकते हैं, वह अपने बेटे के साथ ऐसा भी कर सकते हैं। इतना ही नहीं, जब राधिका ने फेसबुक पर इस पोस्ट को शेयर किया तो वहीं राधिका के बाद अर्पिता ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर किया। रात 10 बजे अर्पिता ने एक पोस्ट शेयर किया और उन्होंने लिखा कि उन्होंने मंडी के लोगों के लिए भेजा था, जिसमें उन्होंने लिखा कि वह ये संदेश बहू नहीं बल्कि बेटी होने के नाते भेज रही हैं। एक मुस्लिम परिवार से होने के बाद भी शर्मा परिवार ने उन्हें अपने बच्चे की तरह अपनाया है। इसके साथ ही अनिल शर्मा को उन्होंने एक आदर्शवादी इंसान और अपना पिता बताया है। अर्पिता कहती हैं कि वह हैरान हैं कि राधिका इस तरह के आरोप कैसे लगा सकती हैं। अर्पिता ने ये साफ किया है कि उनकी शादी में कोई दहेज नहीं मांगा गया था, यहां तक कि अनिल शर्मा ने गिफ्ट तक लेने से इनकार कर दिया था। अर्पिता कहती हैं कि राधिका ने अनिल शर्मा की सालों की मेहनत मिट्टी में मिलाने की कोशिश की है। आज वह मंडी के उन लोगों का साथ मांग रही है जिनके खिलाफ वह अनाप शनाप बातें बोलती थी। इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी बताया है कि प्रेगनेंसी में राधिका को घर से निकालने की बात गलत है। उस समय वह दिल्ली वाले घर में रहा करती थी। उनकी सास उनकी डिलीवरी के समय उनके साथ थी। अर्पिता ने बताया है कि राधिका की परवरिश अलग माहौल में हुई है, इसलिए वह इस तरह की बातें कर रही हैं, लेकिन वह अपने ससुर के साथ खड़ी है और इस तरह से अर्पिता अपने ससुर अनिल शर्मा के साथ खड़ी है। ये पारिवारिक कलेश को लेकर अर्पिता काफ़ी परेशान है, लेकिन अपने ससुर के साथ वह खड़ी हुई हैं और इस तरह से उन्होंने अपने ससुर का साथ दिया है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश के से बीजेपी विधायक हैं अनिल शर्मा, जिनके दो बेटे हैं आश्रय शर्मा और aayush sharma. aayush sharma की पत्नी है अर्पिता और आश्रय की पत्नी है राधिका गंभीर। हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए next9news।